Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों सबसे पहले आप इस स्क्रीनशॉट में देखिए, मैंने 250, 1000, 200, 2000 और फिर 7799 इतने सारे Amazon Pay बैलेंस को अपने bank account में ट्रांसफ़र किया है और सक्सेसफुली ये पैसा मेरे bank account में आ भी चुका है। मेरे कई सारे Amazon Pay अकाउंट है, तो किसी में 200 रुपये का बैलेंस था, तो किसी में 250 रुपये का बैलेंस था, किसी में 1000 का बैलेंस था, किसी में 2000 का बैलेंस था और एक अकाउंट में तो करीब 8000 रुपये का बैलेंस था। तो मैंने अपने सारे Amazon Pay अकाउंट के बैलेंस को बड़ी आसानी से अपने bank account में ट्रांसफ़र कर लिया है। तो आप भी अपने सारे Amazon Pay बैलेंस को किस तरह से अपने bank account में ट्रांसफ़र कर पाएंगे, उसी के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। वैसे इस ट्रिक के रिगार्डिंग मैंने 4-5 दिन पहले एक वीडियो अपलोड की थी, लेकिन कुछ लोग बोल रहे थे कि उनको विड्रॉल में प्रॉब्लम आ रही है, तो वही मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। आप यहाँ देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी कितने सारे Amazon Pay बैलेंस को bank account में ट्रांसफ़र किया है। तो Amazon Pay balance to bank transfer की इस ट्रिक को जानने के लिए आप वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिए। उससे पहले चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, बेल नोटिफिकेशन आइकन दबा लीजिए ताकि मेरी इस तरह की वीडियोस आपको तुरंत मिल सके। और आप किसी तरह का कोई credit card अप्लाई करना चाहते हैं तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों इतने सारे जो Amazon Pay बैलेंस को मैंने अपने bank account में ट्रांसफ़र किया है, वो मैंने ट्रांसफ़र किया है Costa Savings App के थ्रू। Costa Savings App की लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है। आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप प्ले स्टोर पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। वहां से आपको Costa Savings App को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। ऐप को ओपन करते ही आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा जहाँ पे आपको अपना फ़ोन नंबर एंटर करना है। पर आपका तो ऑलरेडी Costa Savings में अकाउंट नहीं है, तो नीचे I don't have an account पे क्लिक करके आपको अपना एक अकाउंट बना लेना है। अकाउंट बनाने के लिए आपको सबसे पहले अपना first name, last name, email address enter करना है, फिर अपना फ़ोन नंबर एंटर करना है और रजिस्टर पे क्लिक करना है। फिर दोस्तों आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा जहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, मॉडरेट और एग्रेसिव। और यहाँ पे एकदम टॉप पे आप देख सकते हैं डिपॉजिट्स अबव 500 रिक्वायर KYC। अगर आपको केवल 500 रुपए का Amazon Pay बैलेंस को bank account में ट्रांसफर करना है तब आपको KYC करने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप 500 से ऊपर का Amazon Pay बैलेंस ट्रांसफर करना चाहते हैं तो आपको KYC करनी होगी। तो आप अगर वेरीफाई now पे क्लिक करेंगे तो आपको वहां पे अपना पैन कार्ड, आधार कार्ड देके KYC करनी होगी। KYC करने के बाद आप जितना मन चाहे उतना Amazon Pay बैलेंस अपने bank account में ट्रांसफर कर पाएंगे। आप जैसे मॉडरेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा जहां पे आपको 500 रुपए as a deposit amount enter करने हैं, क्योंकि जैसा मैंने बताया विदाउट KYC आप 500 से ऊपर डिपॉजिट यहाँ नहीं कर सकते। तो अगर आपने KYC कर ली है तब तो आप यहाँ पे ज़्यादा भी एंटर कर सकते हैं, लेकिन मिनिमम आपको 500 रुपये यहाँ पे एंटर करने होंगे।
फिर आपको नीचे एरो पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आप रेजर पे के गेटवे पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे देखिए डिपॉजिट का कोई चार्ज नहीं लग रहा है, तो आपको पे नाउ पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने बहुत सारे पेमेंट ऑप्शंस आ जाएंगे। यहाँ पे आप देखिए वॉलेट में आपको Amazon Pay का ऑप्शन भी दिखाई देगा। आपको Amazon Pay ऑप्शन को सेलेक्ट करना है और फिर पे नाउ पे क्लिक करना है। फिर आप Amazon Pay पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे दोस्तों आपको 2.3% का चार्ज लगेगा। तो अभी ऐसी कोई भी एप्लीकेशन नहीं है जहाँ पे आप इससे कम चार्ज में Amazon Pay बैलेंस को bank account में ट्रांसफर कर सकते हैं। गोल्ड बाय के थ्रू तो आपको 10% का चार्ज लग जाता है। अगर आपके पास फास्टैग है तो आप 9,000 रुपये तक की Amazon Pay के बैलेंस को bank account में ले सकते हैं, लेकिन वहां पे भी आपको 2.5% से ज़्यादा का ही चार्ज लग जाता है। और आपके पास फास्टैग नहीं है तो आप उस ट्रिक को यूज़ भी नहीं कर सकते। इसके अलावा Amazon Pay बैलेंस को bank account में इससे कम चार्ज में लेना फिलहाल पॉसिबल नहीं है। तो मेरे हिसाब से ये अभी सबसे मिनिमम चार्ज है जो यहाँ पे लग रहा है। 2.3% का चार्ज आप बड़ी आसानी से पे कर सकते हैं। तो आपको नीचे कंटिन्यू एंड पे पे क्लिक करना है। आप अपने Amazon Pay अकाउंट पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे। उसी अकाउंट से लॉगिन कर लीजिए जिस अकाउंट में आपका Amazon Pay बैलेंस है। फर्स्ट 3 पेमेंट्स पे आपको अप टू 25 रुपीज़ का कुछ भी कैशबैक भी मिल सकता है। जैसे ही आप Amazon Pay अकाउंट से पेमेंट करेंगे 500 रुपये आपके Costa Savings अकाउंट में ऐड हो जाएंगे। अब दोस्तों इसे आप इंस्टेंटली विड्रॉ नहीं कर सकते। डिपॉजिट करने के 30 मिनट्स बाद आप इससे विड्रॉ कर सकते हैं। तो आपको डिपॉजिट करने के बाद 30 मिनट्स तक वेट करना है। उसके बाद आप वापस Costa Savings app में आएंगे। आपके वॉलेट में आपको 500 रुपये का अमाउंट शो करेगा। आपको मॉडरेट के नीचे जो विड्रॉ टू बैंक ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है और सबसे पहले एडिट bank account में जाके अपना bank account ऐड कर लेना है। फिर आप जैसे ही विड्रॉ टू बैंक पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों जितना भी अमाउंट आपने यहाँ पे डिपॉजिट किया है उससे 1 रुपये कम आपको एंटर करना है। जैसे कि आपने 500 रुपये का डिपॉजिट किया है तो आप 499 रुपीज़ विड्रॉ कर सकते हैं। तो आपको 499 एंटर करके विड्रॉ कर लेना है। बहुत से केसेस में दोस्तों विड्रॉवल इंस्टेंट क्रेडिट हो जाता है आपके bank account में, लेकिन कई बार विड्रॉल सक्सेसफुल तो होता है लेकिन आपके bank account में रिफ्लेक्ट नहीं करता। तो उसके लिए आपको कम से कम हाफ एन आवर वेट करना है। अभी ये एप्लीकेशन परफेक्टली काम कर रहा है। मैंने आज ही कितने सारे विड्रॉवल लगाए आपको मैंने पहले स्क्रीनशॉट में दिखा दिया है। तो इस तरह से आप अपने अनलिमिटेड Amazon Pay बैलेंस को Costa Savings app के थ्रू bank account में ट्रांसफर कर सकते हैं।